हेलो गाइस, एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel JM GFX studio में। इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरीके से ब्रशेस को यूज़ करा जाता है। तो यहाँ पे टूल्स में देखेंगे तो पहला मिल रहा है paint brush tool और उसके नीचे मिलता है blob brush tool. तो दोनों काम कैसे कर रहे हैं, मैं paint brush से एक ऐसे फ्री हैंड लाइन बना लेता हूँ और मैं एक blob brush tool को लेता हूँ और उससे एक लाइन बना लेता हूँ। तो दोनों में डिफरेंस आ क्या रहा है वो थोड़ा हम देखते हैं। कंट्रोल प्लस करते हैं, जूम इन। ये तो है paint brush और ये है blob brush. तो देखिए जब मैं अपने डायरेक्ट सिलेक्शन टूल के ऊपर चलता हूँ और इस पर क्लिक करता हूँ तो इसके बीच में सेंटर लाइन आ रही है और ये क्या है, पाथ की तरह काम कर रहा है। देखिए मैं इसको एडिट करता हूँ तो इस तरीके से ये वर्क कर रहा है। बट जब मैं blob brush से जो मैंने शेप बनाई थी या जो भी लाइन बनाई थी उसके ऊपर जब मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए वो पाथ की तरह रिएक्ट नहीं करता, वो शेप की तरह रिएक्ट करता है। जब आप यहाँ पे क्लिक करके जब इसको करेंगे, देखिए इसके बीच में कोई सेंटर लाइन नहीं है, ये शेप बन चुका है एक तरीके से। इसको इस तरीके से आप एडिट करेंगे और इसके अंदर आप कलर डाल सकते हैं। ये देखिए अंदर जैसे मैं ग्रीन कर देता हूँ, बाहर ऐसे ऑरेंज रख लेता हूँ और इसका स्ट्रोक इंक्रीज कर लेता हूँ। ये देखिए, तो ये है blob brush. एक चीज़ और देखते हैं इसी में, जब मैं blob brush tool पे वर्क कर रहा हूँ तो ये जो आपके कर्सर में दिख रहा होगा एक सर्कल, ये है ब्रश का साइज़। आप ब्रश का साइज़ इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं स्क्वायर ब्रैकेट से। तो लेफ्ट और राइट, ओपन या क्लोज ब्रैकेट पे जब आप वर्क करेंगे, आप क्लोज वाले पे करेंगे तो देखिए बड़ा हो रहा है ब्रश का साइज़, ओपन वाले ब्रैकेट पे करेंगे, ओपन स्क्वायर ब्रैकेट पे, तो ये छोटा होएगा। अब जैसे मैं इसमें कुछ भी इस तरीके से बना लेता हूँ। अब मैं यहाँ पे इरेजर टूल को यूज़ करके देखिए ऐसे क्लिक करता हूँ, मैं इसको कुछ अपनी और शेप्स भी दे सकता हूँ ऐसे। चलिए अब देखते हैं ब्रशेस को। यहाँ पे विंडो में चलता हूँ और यहाँ ब्रशेस पैनल को मैं खोल लेता हूँ, ओपन कर लेता हूँ, बाहर निकाल लेता हूँ इसको। चलिए आपके पास यहाँ पे कुछ ब्रशेस मिल रहे हैं, आप कोई भी सिलेक्ट करिए और यहाँ से आप बना लीजिए। आपके पास ब्रशेस की भी बहुत सारी लाइब्रेरीज मिलती है। आप यहीं पे नीचे जाइए, क्लिक करिए। जैसे मैं एरोज़ पे चलता हूँ, एरो स्पेशल, ये देखिए जैसे ये आ गया, क्लिक करिए, ये देखिए आप जिस तरीके से बनाएंगे उस तरीके से ये ब्रशेस रिएक्ट करते चलेंगे। ये देखिए बहुत सारे ब्रशेस हैं आपके पास, कोई भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट कर लीजिए, देखिए ये सब है। ये आपके पास कैलीग्राफिक मिल चुके हैं, आप ऐसे करिए, ये देखिए इस तरीके से वर्क करेगा। आप क्लिक करके जैसे बॉर्डर ले सकते हैं, बॉर्डर में जैसे मैं फ्रेम्स लेके चल लेता हूँ, इनको मैं डिलीट कर देता हूँ एक बारी। चलिए मैं एक रेक्टेंगल बना लेता हूँ ऐसे और उसके ऊपर कोई भी एक ऐसे अप्लाई कर देता हूँ, जैसे ये वुडन, ये देखिए ये अप्लाई हो चुका है। आप इसके आउटलाइन में इसके स्ट्रोक की थिकनेस को कम ज़्यादा करेंगे तो उस हिसाब से ये देखिए मोटा है पतला भी होएगा। यहाँ से मैं थोड़ा और पतला कर देता हूँ, 0.25, ये देखिए। तो इस तरीके से आप बॉर्डर फ्रेम्स यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे आपके पास, जैसे डेकोरेटिव में चलते हैं, स्कैटर, ये देखिए मैं कोई भी एक सिलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे ये, ये देखिए स्कैटर ब्रश, क्योंकि स्कैटर हो रखे हैं, फैल रखे हैं। तो कई सारे ब्रशेस आप अपना भी बना सकते हैं। अब वो बनाएंगे कैसे, चलिए वो देखते हैं। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। अब देखते हैं कैसे अपना खुद का ब्रश बनाएंगे हम। चलिए अब अपना खुद का ब्रश हम क्रिएट करते हैं। तो मैं विंडो में चलता हूँ और यहाँ पे मैं सिंबल्स पे चल लेता हूँ और यहाँ से कोई मैं एरोज़ और एक ये वाला सिंबल ले लेता हूँ, इसको मैं ब्रश बना लेता हूँ। कैसे? मैं विंडो में ब्रशेस पैनल को खोलूँगा, इसको बाहर निकाल लेता हूँ, इसको ड्रैग करके यहाँ ड्रॉप करता हूँ और इसको मैं बना लेता हूँ आर्ट ब्रश। ओके, अभी मैं इसको ओके करता हूँ। ये देखिए नीचे आपका ये ब्रश बन के आ चुका है। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। अब देखिए कैसे वर्क करेगा। मैं ब्रश लेता हूँ, paint brush tool, और ऐसे कुछ बना लेता हूँ। ये देखिए ये सिलेक्टेड है। अब जैसा बनाएंगे उस हिसाब से वो शेप बन जाएगा। स्ट्रेट स्ट्रेट, ये देखिए, आप पेन टूल से भी कुछ भी क्रिएट कर सकते हो, कोई पाथ उसके ऊपर भी अप्लाई हो जाएगा। मैं जैसे कुछ ऐसा बना लेता हूँ, ये देखिए, इसके देखिए इसके ऊपर मैं अप्लाई कर देता हूँ, इसको सिलेक्ट कर रखा मैंने पाथ और इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए ये अप्लाई हो चुका है। यहाँ से आप स्ट्रोक की थिकनेस बढ़ाएंगे तो देखिए वो भी इंक्रीज हो जाएगा उसका साइज़। तो ये तो एक ब्रश हमने बना लिया। अब चलिए मैं यहाँ से एक फ्लावर्स लेके चल लेता हूँ, दो फ्लावर्स यहाँ पे निकाल लेता हूँ, इसको क्लोज कर लेते हैं। चलिए अब मैं इसको यहाँ ड्रॉप कर रहा हूँ ब्रशेस के पैनल में और इसको मैं कर रहा हूँ स्कैटर ब्रश। ओके, अभी मैं इसको ओके करता हूँ, इसकी प्रॉपर्टीज़ अभी देखते हैं थोड़ी देर में। यहाँ पे मैं एक सर्कल बना लेता हूँ और इसके ऊपर ये देखिए यहाँ पे ये ब्रश बन के आ चुका है, स्कैटर ब्रश। क्लिक करिए, ये देखिए पाथ के ऊपर वो ब्रश अप्लाई हो चुका है। आप अपना भी कोई शेप बना सकते हैं। अब देखिए इसकी प्रॉपर्टीज़ को थोड़ा सा हम एडिट करते हैं। इसके ऊपर डबल क्लिक करता हूँ मैं, ये देखिए आप साइज़ यहाँ से छोटा बड़ा कर सकते हैं इनका। ये देखिए आप यहाँ से प्रीव्यू ऑन ऑफ करके रखिएगा ताकि आप देख सकें कि क्या आउटपुट आ रहा है। तो देखिए यहाँ से बड़ा छोटा कर रहा हूँ, अभी साइज़ फिक्स है इसलिए सबका साइज़ ही कम या ज़्यादा होएगा। अभी मैं इसको जब रैंडम करता हूँ तो देखिए इसको मैं कम करता हूँ तो देखिए कोई छोटा रहेगा कोई बड़ा होएगा। जो मैक्सिमम होगा उसका हंड्रेड परसेंट साइज़ होगा और बाकी उससे जो नीचे होंगे उनमें रैंडम सिक्सटी परसेंट वैल्यू तक अप्लाई हो जाएगा। अभी मैं इसको कर देता हूँ फिक्स। चलिए आप यहाँ से स्पेसिंग भी फिक्स कर सकते हैं या रैंडम कर सकते हैं। स्पेसिंग मतलब इनके बीच की स्पेसिंग, देखिए कम करता हूँ ये पास पास आ जाएंगे। आप स्कैटर कर सकते हैं। स्कैटर पाथ के अंदर करना है या पाथ के बाहर करना है। यहाँ से देखिए अब मैं जब इसको थोड़ा सा बाहर करता हूँ, ये देखिए बाहर चले गया लाइन से, स्ट्रोक से बाहर या अंदर। आप यहाँ पे अपना कर्सर रखिए और अपने माउस व्हील से अप एंड डाउन करिए, आप इससे भी देख सकते हैं। ये देखिए आप अंदर रखना चाहते हैं अंदर रखिए, बाहर रखना चाहते हैं बाहर करिए। आप स्कैटर को जब रैंडम कर देंगे तो देखिए कोई अंदर जाएगा कोई बाहर होगा।
ये चीज़। तो इसको मैं फिक्स रखता हूँ। अब यहाँ पे साइज़ थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको कुछ चीज़ यहाँ दिखाऊँ मैं। स्पेसिंग बढ़ा लेता हूँ। रोटेशन, आप रोटेट भी कर सकते हो इनको। ये देखिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, देखिए मैं यहाँ पे अपने माउस व्हील को ऊपर स्क्रॉल कर रहा हूँ। ये देखिए आपके सारे के सारे जो ब्रशेस में जो फ्लावर्स है वो सब रोटेट कर रहे हैं। फिक्स है इसलिए सबके सब एक ही डायरेक्शन में कर रहे होंगे। मैं इसको रैंडम कर दूंगा तो ये कोई देखिए, ये देखिए कम कर रहा है, कोई ज़्यादा कर रहा है रोटेट। देखिए आप पेज के अकॉर्डिंग रोटेट करना चाहते हो या पाथ के। अब ये पाथ के अकॉर्डिंग परपेंडिकुलर जो होगा उसके हिसाब से वो वर्क कर रहा होगा। तो मैं अभी पेज के हिसाब से रख लेता हूँ, उसको मैं फिक्स रख लेता हूँ। तो ये तो हुआ स्कैटर ब्रश का ऑप्शन। ओके, अप्लाई कर देंगे तो अप्लाई हो जाएगा, लीव कर देंगे तो नहीं हो पाएगा। अप्लाई कर देता हूँ, ये हो गया। अब चलिए एक और ब्रश बनाते हैं यहीं पे, इसको ड्रैग करके यहाँ ड्रॉप करता हूँ। यहाँ मैं इसको बना रहा हूँ पैटर्न ब्रश। ओके, अभी मैं इसको ओके कर देता हूँ। ये देखिए नीचे ये बन के आ चुका है, ये रहा हमारा पैटर्न ब्रश। अब मैं यहाँ पे रेक्टेंगल लेके काम करूँगा और इसको मैं अप्लाई करता हूँ। ये देखिए ये बन के आ चुका है। अब इसमें मैं कम ज़्यादा कर सकता हूँ। ये देखिए इस तरीके से काम करेगा। पर यहाँ पे एक ऑप्शन और है कॉर्नर का। ये देखिए इनके यहाँ पे कॉर्नर पे भी आप अपना कोई दूसरा शेप या कोई भी इलस्ट्रेशन यहाँ पे डाल सकते हैं, कोई भी चीज़ डाल सकते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक ये फ्लावर ले रखा है, मैं इसको यहाँ पे डालता हूँ। अब देखिए जब मैं इसको यहाँ ड्रैग करके यहाँ ड्रॉप करूँगा तो दोबारा से पूछेगा न्यू ब्रश, पर मेरे को न्यू ब्रश नहीं करना, मेरे को उसी में अप्लाई करना है, उसी के अंदर ऐड ऑन करना है। तो क्या करना है, आप ऑल्ट प्रेस करिएगा कीबोर्ड पे, होल्ड करके रखिएगा कीबोर्ड पे ऑल्ट ऑल्ट बटन को, और ड्रैग करके लाइए और ड्रॉप कर दीजिए यहाँ कॉर्नर पे, मतलब इसके फर्स्ट वाले इस पे मैं ड्रॉप कर देता हूँ। देखिएगा आपका कर्सर के नीचे प्लस आ चुका है। अब आप छोड़ दीजिए, ये देखिए यहाँ पे आप देखेंगे कॉर्नर्स पे इधर इधर इधर, ये देखिए ये चीज़ अप्लाई हो चुकी है। मैं ओके करता हूँ, अप्लाई कर देता हूँ। ये देखिए तो आपके यहाँ पे कॉर्नर्स पे अब नई शेप अप्लाई हो चुकी है। तो ये है पैटर्न ब्रश। एक चीज़ और, यहाँ पे जब आप मान लीजिए एक मैं एलिप्स लेता हूँ यहाँ पे, और यहाँ से मान लीजिए मैं आर्टिस्टिक के अंदर जाके कोई भी एक जैसे Paint brush ले लेता हूँ, आप इनको भी अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ इनका आउटलाइन का कलर देखिए अभी तो ब्लैक आ रहा है, तो आप ब्लैक को चेंज कर दीजिए, तो आप इसको अपने हिसाब से भी रख सकते हैं। अंदर का फिल कलर अभी कुछ नहीं है, आप अंदर भी रख सकते हैं। ये देखिए एक और चीज़, मान लीजिए मैंने एक इस तरीके से पाथ बनाया है और इसके ऊपर मैं ये कुछ अप्लाई कर देता हूँ, फिल नन कर देता हूँ, और आप इसको भी एडिट कर सकते हैं। ये जैसे शेप को आपको इसको शेप में कन्वर्ट करना है, तो मैं थोड़ा सा इसको और थिक कर देता हूँ। अब देखिए आप क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट पे जाइए और एक्सपेंड अपीयरेंस कर दीजिए। अब देखिए ये पाथ नहीं रहा है, ये भी अब एक शेप में कन्वर्ट हो चुका है। ये देखिए एंकर पॉइंट्स आ चुके हैं इसके अंदर, और आप इसको एडिट कर सकते हैं। ये देखिए। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें, और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस का अपडेट आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए मिलता रहे। धन्यवाद।